नमस्कार दोस्तों मैं कर्णल अजय सीओ अजय अश्ट्रोमानी गुरू दोस्तों आज के इस विशेश एपिसोड में हम बुलियन यानि सोने चांदी के उपर चर्चा करने वाले हैं गौर्तलब है कि भारत वर्ष के अंदर सोने का प्रचलन चांदी का प्रचलन सदियों से रहा है और भारत सोने की चड़िया के रूप में जाना जाता है आज बीव संसार में सबसे ज़्यादा स्वन भारतिय परिवारों के पास माना जाता है मंदिरों के अंदर अथा भंधार स्वण का माना जाता है और यदि हम भारत के स्वण भंधार की कलपना करें तो संसार का सबसे अधिक स्वण भारत वर्ष के अंदर ही माना जाता है दोस्तो सदियों से परंपरा है किस धंतेरश को सोन का यानि सोने और चांदी की खरीदारी की जाती है गनेश लक्षमी सोने एवाम चांदी के संपन परिवार खरीदते हैं लेकिन कुछ ना कुछ सोने एवाम चांदी की वस्तुए या चोंस या सिक्के भी खरीदने का प्रचलन है अब हम चर्चा करेंगे सोने चांदी में क्या संभावना बनती है दोस्तो अधि हम पिछले साल की तुल्ना में देखें तो चांदी ने लगबख 16 प्रतिशत का रिटन दिया है और जबकि सोना इने भी अच्छा रिटन देने अदिया है इसमें विशेश बात अब आने वाले समय के अंदर एक साल के अंदर सोने एवाम चांदी में फाइनिशल एसलोजिक के अधार पर क्या समभावनाएं नजर आती हैं दोस्तो सोन यानि सोने एवाम चांदी के अंदर मजबूती की समभावना जारी रह सकती है और ये 15 से 20 प्रतिशत की बड़ी तेजी इसके अंदर देखी जाने की समभावनाएं अगले धंतेरस तक बन बहतर आएगा और चांदी इस अगले साल तक लगबग 20 से 25 प्रतिशत की बड़ी तेजी दिखा सकती है और ये 90 से 90 हजार से 1 लाख रुपे तक की समभावनाएं बन सकती हैं आने वाले डेड़ से 2 साल के अंदर और एक साल के अंदर लगबग 25 से 30 प्रतिशत की बड़ी त होता है लेकिन ये सुरक्षित निवेश के रूपे सबसे अग्रिनिये माना जाता है फाइनिशल एस्ट्रोजी के अंदर यानि सोने के अंदर देव गुरु ब्रस्पति का रोल होता है जबकि चांदी के अंदर शुक्र घ्रह का बहुत महतवपूर्ण इस्थान माना जाता है आता है आप सोने वंचांदी पे नज़र रखिए और ये शुब दिवाली इसके साथ मनाए ऐसी हमारी कामना है all the very best good luck happy trading